हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं DPR आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको यहां बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निक बताने वाला हूं पैसा कमाने की। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि आज आपको बहुत ही सटीक नॉलेज दूंगा। सटीक नॉलेज मतलब ये हमारी जो निफ्टी कैसे भागती हैं, कैसे गिरती हैं, क्या मतलब है इसका। तो देखिए यहाँ पर आप लोग चेक कर पा रहे हैं, तारीख है 1 और 10:15 है। मैंने ये यहाँ पर आपको निफ्टी एंड 50 का चार्ट खोल के रखा है। अभी यहाँ पर देखिए 15,518 पे मार्केट, टाइम हुआ है मात्र 10:15। मार्केट को खुले कितना हुआ टाइम, एक सवा घंटा। अभी मान लीजिए आपका एक घंटे में मार्केट इतनी नीचे चली गई, वो कैसे गई? अब वो ऐसे गई कि देखिए यहाँ पर टाइम कितना हो रहा है साहब, 1 तारीख है और 10:15 हो रही हैं। ये मैंने चार्ट खोल के रखा है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का। अभी यहाँ पर देखिए कितना टाइम बजा हुआ है, 10:20 15 हो रही हैं। ये मैंने खोल के रखा है TCS का। अभी देखिए TCS कहाँ से कहाँ पहुँची, 3256 से, और TCS पहुंची 3330 पर, करीब करीब 60 और 90 अंक ऊपर गई मार्केट। मतलब ये TCS करीब करीब 90 अंक ऊपर गई, क्योंकि यहाँ पर वो उसका जो रेट है 3260 मान लीजिए, 60 और 60 में 40 वो, और 40 और 30 70, 70 80 अंक ऊपर वो मार्केट गई। अभी यहाँ पर यही हिसाब देख लीजिए आप निफ्टी एंड 50 में। यहाँ देखिए 15,520, टाइम वही है। अभी मार्केट गई, फिर गिरी, फिर ऊपर गई, फिर ऊपर गई। तो भाई लोगों देखो, रिलायंस और TCS दोनों उसी टाइम 10:15 पर नीचे आई, तो उसी वजह से मार्केट 10:15 पर नीचे आई। लेकिन मार्केट आप देख रहे हैं कहाँ जाके खुली थी मार्केट, देखिए आप लोग, आप मार्केट पहुंची थी 15,716 तक, और फिर लास्ट में उसने अपना 15,716 का भी हाई उसने पार कर दिया। क्यों कर दिया? वो केवल और केवल TCS के पीछे, TCS उसको खींच के ले गई।
तो मित्रों यहाँ पर आप अगर NIFTY 50 में काम करते हो तो ज़रूर ही ज़रूर आप लोग TCS और रिलायंस पर ज़रूर ध्यान रखें कि ये कहाँ जा रहे हैं। अगर ये जहाँ जा रहे हैं तो वहाँ मार्केट भी जाएगी पक्का, चाहे RSI कुछ भी कहे चाहे कोई कुछ भी कहे। अब देखिए मैं एक बता दूँ बात आपको, इसका RSI TCS का बोल रहा है 85, जो कि हाईएस्ट है, 85 हाईएस्ट है। अभी ये गिरेगा, पक्का गिरेगा TCS। इसके बाद में रिलायंस का जो RSI बोल रहा है 53, तो ये ऊपर जाएगा। तो मार्केट बहुत ही रेयर केस होगा कि मतलब कोई बैड न्यूज़ आ जाए तो मार्केट नीचे आएगी, नहीं तो फर्स्ट में मार्केट ऊपर जाएगी, फर्स्ट में मार्केट ऊपर जाएगी। और मैं आपको बता दूं मार्केट ऊपर जाएगी और मार्केट ज़्यादा नहीं तो आपकी मार्केट 15,800 तक ऊपर जाएगी। इसके ऊपर स्टेबल करती है तो फिर वो आपके 15,850 और 15,850 के बाद में आपका 15,900, 15,900, 15,920। और भैया अगर यहाँ से भी स्टेबल करती है मार्केट तो फिर आपको इस हफ्ते में करीब करीब 16,200, 16,300 और 16,400 तक भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर हम कल की बात कहें तो कल आपको मार्केट 16,925 से ऊपर जाती है तो 16,000 तक भी जा सकती है कल, लेकिन फर्स्ट में तो नहीं जाने की। फर्स्ट में मैंने आपको बताया है कि फर्स्ट में मार्केट आपको 15,800 तक के टारगेट देगी, दे सकती है, मे बी पॉसिबल। और इसके बाद में नीचे आएगी मार्केट, फिर नीचे आके फिर ऊपर रिकवर कर सकती है। तो ये कल का हमारा रूटीन रहेगा। मार्केट पूरा चांस है गैप अप, थोड़ी सी हल्की सी गैप अप खुलेगी और हल्की सी गैप अप खुलने के बाद मैं चाहता हूँ कि और थोड़ी सी ऊपर बढ़े, इसके बाद फिर नीचे आए, तब हमारी कमाई होगी। तो यही रिलायंस कि मैंने आपको रिलायंस के बारे में बताया, रिलायंस दोनों जगह जाने के लिए तैयार है, अभी नीचे भी जा सकता है और ऊपर भी जा सकता है, आप इसकी कुछ नहीं कह सकते। TCS की हम कह सकते हैं हाँ इसकी सीमा बिल्कुल करीब है, क्योंकि आप लोग पीछे का हिस्ट्री उठा के देखिए, यहाँ 83 और 87 87, तो मान लो और भी कितना चला जाएगा आगे, 10 5 33,000 33,000 3343, 3343, 3343 और लास्ट 3354, यहाँ से तो नीचे इसको वापस आना पड़ेगा। 3343, 3353 से नीचे आना पड़ेगा इसको। तो मित्रों बैंक निफ्टी में भी वही ऐसा ही मतलब ग्राफ है जो आपका निफ्टी में है, वो भी आप RSI वगैरह उसका भी चेक कर लेना, और मैं आपको तो मैं भी चेक करके दिखा सकता हूँ आपको। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार। बैंक निफ्टी का भी हम चेक कर देते हैं एक बार, क्या कह रहा है RSI और क्या कर रहा है यहाँ पर इसका हिसाब। तो लगभग वही चीज़ यहाँ निकल के आ रही है। इसमें आप लोग वही सेम ग्राफ वही है, सेम ग्राफ वही है, वही चीज़ है। और उसके भी यही टारगेट आप लोग मान लो कि आप गैप अप में 32,727 को अगर ब्रेक करता है तो 33,350 और फिर आपका 33,973, 34,000 तक ये हमको बैंक निफ्टी इस हफ्ते में मिल सकता है देखने को। कहाँ तक? 34,051 तक। अभी नीचे की बात करें हम लोग तो ये नीचे तो भाई थोड़ा ऊपर जाएगा, थोड़ा ऊपर जाने के बाद फिर नीचे आएगा। तो नीचे हमें टारगेट यहाँ पर इसके टारगेट मुझे देख रहे हैं 33,400 के, 33,400 के। तो मित्रों देखिए वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताया करें प्लीज़। बहुत ही मेहनत करता हूँ मैं इस वीडियो को बनाने में और बड़ा रिसर्च करता हूँ मैं। देखिए एक बात होती है कि अभी हम अगर किसी काम को कर रहे हैं ना और हम ट्रेड ले रहे हैं हम लोग और उसको पैसा लगा रहे हैं, तो हम दिल लगा रहे हैं, दिमाग लगा रहे हैं, तो आपको बता सकते हैं। अभी मतलब वैसे ही पैसा कमाने के लिए यूट्यूब से वीडियो बना के डाल दी, चाहे भला हो किसी का चाहे बुरा हो, लेकिन खुद मैं कर रहा हूँ तो मैं आपको बता रहा हूँ। और फिर आप मेरी मत मानो, अपने दिमाग की दिल की मानो। आपका दिल और दिमाग क्या कहता है। आप भी तो पढ़े लिखे हैं, आप भी तो यहाँ पे इतने सालों से या इतने समय से यहाँ पे आप लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं, या नए भी हैं, आप लोग नए भी हैं तो भी आप RSI को देख लीजिए कि RSI भाई मतलब 92 93, मतलब ऐसा तो नहीं है कि वो 90 100 तक, भाई 85 85 85 86 87 बस वहाँ से तो उसे बैक होके आना पड़ता है। भाई मान लो अब खबर आ जाए कि अरे नहीं साहब युद्ध बंद हो गया, तो भाई वो तो फिर एक अलग ही चीज़ है, एक यूनिक मैटर हो गया कि ये तो एक अद्भुत घटना घट गई है। तो मित्रों यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोग कोई भी ट्रेड कर रहे हैं, कोई भी आप लोग यहाँ पर परचेज सेल बाई कुछ भी कर रहे हैं मार्केट में, तो आप प्लीज़ अपना जो एडवाइज़र है ना, फाइनेंशियल एडवाइज़र है, उससे ज़रूर बात कर लिया करें। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। और एक बार हम लोग निफ्टी एंड SGX Nifty का भी दर्शन कर लें। चलिए यहाँ पर देखिए SGX Nifty यहाँ पर 99 अंक ऊपर है और डॉबजोन फ्यूचर भी देखिए यहाँ पर 280 अंक ऊपर है। तो मार्केट ऊपर जाएगी ना, अगर यही रहा तो मार्केट गैप अप, हल्की गैप अप खुलेगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी। ये मेरा कल के लिए प्लान है। तो मैं पहले फर्स्ट में कॉल पे ध्यान दूंगा, उसके बाद पुट पे ध्यान दूंगा। मैं आपसे फिर मिलता हूँ। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।